क्या आपकी Bike और स्कूटर में अगर ये इंजन चेक की लाइट ऑन हो गई, मतलब कि जलने लगी, तो क्या इसके जलने से आपकी Bike और स्कूटर बिल्कुल ख़राब हो जाते हैं? आखिर ये इंजन चेक की लाइट दी क्यों गई है और इसके जलने या ना जलने से क्या फ़ायदा और नुकसान होता है, इसके बारे में हम पूरा डिटेल से बात करेंगे इस वीडियो में। क्योंकि बहुत से लोगों के मन में ये भ्रम है, ये डर है और ये सवाल है कि कहीं अगर ये इंजन चेक की लाइट ऑन हो गई तो भाई उनका तो पूरा इंजन ही ख़राब हो जाएगा। ऐसा बहुत से लोगों के मन में डर है। तो इस डर को आज मैं निकालूंगा आपके दिल से और आपको बताऊंगा कि इंजन चेक की लाइट के बारे में पूरी जानकारी इस वीडियो में। दोस्तों बस बने रहें हमारे इस वीडियो के साथ, लाइक शेयर सब्सक्राइब बिल्कुल करना ना भूलें। अब हम बात करते हैं भाई कि ये इंजन चेक की लाइट आखिर दी क्यों गई है आपकी BS6 Bike या स्कूटर में। तो दोस्तों इसका कारण ये है कि जो Bike को चला रहे हैं, जो राइडर हैं या फिर जिनकी ये Bike है, उन तक ये सूचना पहुंचाने के लिए इस लाइट को दिया गया है कि उनकी Bike में कुछ प्रॉब्लम है, खास करके उस Bike या स्कूटर के इलेक्ट्रॉनिक उपकरण में कुछ प्रॉब्लम है जिसकी वजह से ये लाइट ऑन हो जाती है। और कैसे होती है ये मैं दिखा देता हूँ। Rahul इधर आ जाओ। यहाँ पर आप देखेंगे, मैं स्विच ऑन करूँगा और आप देखेंगे ये लाइट ऑन हो चुकी है। एक बार आप और देख लें, ये यहाँ पर ऑन हो चुकी है और जैसे ही मैं इस Bike को स्टार्ट करूँगा ये लाइट बंद हो जाएगी, तो मतलब सही है, ये बंद हो गई। आप देख सकते हैं ये बंद हो चुकी है और फिर से आप देखें लाइट ऑन है और ये ऑन ही रहेगी। जैसे ही आप इसको स्टार्ट करेंगे ये बंद हो गई। तो ये बिल्कुल सही कंडीशन है। आपकी Bike स्कूटर में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो ये डायरेक्ट जलती रहेगी। कुछ केस में ये जलेगी बुझेगी, वो अलग केस हो गया, लेकिन यहाँ पर हम सिर्फ जलने की बात कर रहे हैं। तो ये आपने देखा कि ये स्वस्थ कंडीशन है कि आपकी Bike बिल्कुल स्वस्थ है। तो अब आपको पता लग गया कि भाई ये दी क्यों गई है, ये सिर्फ आपको इन्फॉर्मेशन देने के लिए कही गई है। बाकी कुछ हमारे दक्षिण भारत के व्यूअर्स हैं, वो कहते हैं कि भाई जैसे कि आप थोड़ा सा इंग्लिश में बताओ, तो भाई मैं इंग्लिश में कोई पीएचडी नहीं किया हूँ, बस मैं आपको ये बता सकता हूँ कि this is not a dangerous light, this light is indicate you कि your bike scooter have some problem in electronic part. अब हम बात करते हैं कि आखिर ये जलती क्यों है। तो दोस्तों अगर आपकी Bike या स्कूटर में कुछ प्रॉब्लम आ जाती है, जैसे इलेक्ट्रॉनिक उपकरण में, यहाँ पर आप ध्यान दें कि अगर आपका ब्रेक शू ख़राब हो गया है या फिर चैन ढीली हो गई है या फिर चैन स्पॉकेट ख़राब हो गई है या हवा कम हो गई है, क्लच ढीला हो गया है, क्लच प्लेट ख़राब हो गई है, तो उसकी वजह से नहीं जलेगी ये। अगर उसकी वजह से जैसे ये गर्म होती है, फिर इसके सेंसर डिटेक्ट करते हैं, तभी ये पता चल पाएगा। अब हम बात करते हैं कि भैया क्यों जलती है। तो Rahul इधर आ जाओ, थोड़ा सा ये दिखाओ, इधर सेंसर, ये आप देख सकते हैं, जैसे ये आप देख रहे हैं ये सेंसर यहाँ पर दिया गया है। और इधर आ जाओ, इधर दिखा दो, ये ऑक्सीजन सेंसर यहाँ पर दिया गया है, ये ऑक्सीजन सेंसर है दोस्तों। अब अगर मान लीजिए आपकी Bike के सेंसर में कोई प्रॉब्लम है या सेंसर ख़राब हो गया है तो ये लाइट ऑन हो जाएगी। अब इसका जलने का मतलब ये नहीं कि आपके फ्यूल इंजेक्शन में ही प्रॉब्लम है, ये कोई ज़रूरी नहीं है। जैसे कि आपने देखा होगा कुछ बाइकों में जहां पर मीटर इंजन से चलता है, उन बाइकों में अगर मीटर भी बंद हो जाएगा तो भी ये लाइट ऑन हो जाएगी। मतलब आपकी Bike के इंजन में या सेंसर में, फ्यूल इंजेक्शन में चाहे कोई प्रॉब्लम हो या ना हो, अगर मीटर में भी प्रॉब्लम हो गई या एबीएस में हो गई तो भी ये लाइट ऑन हो जाएगी। तो इससे आपको कोई डरना नहीं है। अब सवाल उठता है कि अगर ये लाइट ऑन हो जाती है तो आपको क्या डरना है? बिल्कुल आपको डरना ही नहीं है इस लाइट से। खास करके अगर ये लाइट ऑन हो गई और आपकी Bike बिल्कुल स्टार्ट नहीं हो रही है, चलने की कंडीशन में नहीं है, बिल्कुल स्टार्ट नहीं हो रही है, चाहे आप किक मार रहे हैं या दौड़ा के स्टार्ट कर रहे हैं, नहीं हो रही है, तो उस समय डरने की, वो भी बहुत कोई डरने की ज़रूरत नहीं है। आपकी Bike के फ्यूल इंजेक्शन में, फ्यूल पंप में या इंजेक्टर में कोई प्रॉब्लम होगी तो नहीं स्टार्ट हो रही होगी, बस। बाकी नॉर्मल कंडीशन में जैसे आपकी Bike चल रही है, मान लीजिए चूहों ने कोई तार काट दिया और ये जो सेंसर है वो डिटेक्ट नहीं कर पा रहा है, तो फिर ऐसे में आपकी ये लाइट जलने लगेगी। तो हर समय उसको घबराने की आपको ज़रूरत नहीं। मान लीजिए जलने लगी तो आप तुरंत गाड़ी वाड़ी बंद करके खड़ी कर दो, कह दो भैया अब जल रही है तो बहुत, ऐसा कुछ भी नहीं है। अब जैसे कि मैं आपको थोड़ा सा और डिटेल में बताना चाहूँगा, जैसे जब से Bs6 Bike हुई हैं, फ्यूल इंजेक्शन में Bike आई हैं, उनमें सेंसर लगे हैं, जैसे oxygen sensor, temperature sensor, manifold air pressure sensor, crank का सेंसर लगा हुआ है। यहाँ तक कि कुछ बाइकों में जैसे गियर पोजीशन इंडिकेटर भी आया है, तो वो सारे सेंसर ही कहलाते हैं। और इन सेंसर में अगर हल्की सी भी प्रॉब्लम होगी, जैसे रेडर आप लीजिए, या जो Bike गियर गियर बता रही है वन एक दो तीन चार पाँच ऐसे गियर बता रही है, अगर गियर नहीं बताएगी तो भी ये लाइट ऑन हो जाएगी, क्योंकि इसका काम है आपको बताना कि आपकी Bike में कुछ प्रॉब्लम है। अब ज़रूरी नहीं है कि यार वो इंजन में प्रॉब्लम है या फिर फ्यूल इंजेक्शन में प्रॉब्लम है, ये ज़रूरी नहीं है। तो आपको बिल्कुल भी डरने की बिल्कुल कोई आवश्यकता नहीं है कि अगर ये लाइट ऑन हो जाती है तो बिल्कुल आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जब आपकी Bike बिल्कुल स्टार्ट नहीं होगी तो फिर आप उसको ले जाके दिखाई देंगे। अब हम बात करते हैं कि अगर ये लाइट जलने लगे तो आपको क्या करना चाहिए, ये बहुत ज़रूरी सवाल है। अगर ये लाइट ऑन हो जाती है आप उसको कैसे खुद डिटेक्ट करेंगे, तो आपको देखना चाहिए। जैसे मैं इधर से फिर से दिखाऊँ यार Rahul, इधर आप देखेंगे जैसे जो चीज़ आपको दिख रही है, जैसे ये चीज़ दिख रही है तो आप देख लें कि कहीं ये कपलर निकल तो नहीं गया है, ये तार वार कहीं कट तो नहीं गई है। और इधर से ध्यान से देख लें, जैसे कि ये जैसे ऑक्सीजन, ज़्यादातर ज़्यादातर ऑक्सीजन सेंसर में प्रॉब्लम आती है। जैसे आप देखेंगे ये ऑक्सीजन सेंसर है, इसकी तार कट गई या चूहों ने काट दिया, तो ज़्यादातर ऑक्सीजन सेंसर में ही प्रॉब्लम आती है, जिससे ये लाइट जलने लगती है और बाकी और किसी चीज़ में प्रॉब्लम नहीं आती है। अब ये लाइट जलने लगे तो आप थोड़ा बहुत इधर देख लो, सीट खोल के देख लो कि कहीं कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। अगर उससे बंद नहीं हो रही है तो आप इसको ले जाएंगे सर्विस सेंटर, और सर्विस सेंटर में ले जाएंगे तो जो मैं हर वीडियो में आपको दिखाता हूँ, एक कपलर लगा होता है जहाँ पर कंप्यूटर लगाएंगे, तो वहाँ पर आपकी Bike में उसको लगाएंगे मशीन को, और वो तुरंत देख लेंगे कि कहाँ पर प्रॉब्लम है, जहाँ पर प्रॉब्लम रहेगी उसको वो सही कर देंगे। लेकिन अब इस वीडियो का सबसे खास पार्ट मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि अगर आपकी Bike की ये लाइट जलने लगे और आप सर्विस सेंटर जा रहे हैं और तुरंत वो उसको रीसेट करके बंद कर देते हैं, तो आपको मानना नहीं चाहिए, क्योंकि रीसेट करने से आपकी Bike बिल्कुल सही नहीं होगी। क्योंकि मान लीजिए उसने डिटेक्ट किया कि ऑक्सीजन सेंसर में प्रॉब्लम है, तो फिर आपको ऑक्सीजन सेंसर या तो चेंज करवाना चाहिए या तो उसको रिपेयर मतलब कि देखना चाहिए भैया कहीं वायर वायर टूटी तो नहीं है। इन सारी चीज़ों का अगर आप ध्यान रखेंगे तो आपकी Bike बिल्कुल सही चलेगी। तो मतलब अगर आप सर्विस सेंटर में जाएं तो ध्यान रखें कि ऐसा नहीं कि बस गए और रीसेट किया और दे दिया और आप चले आए, तो फिर वो फिर आप आएंगे दो किलोमीटर चलाएंगे जलने लगेगी। तो इन चीज़ों का आप ध्यान दें। तो आज के बाद दोस्तों आपको बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं है इस इंजन चेक की लाइट से। अगर ऑन हो जाती है तो आप सर्विस सेंटर पे ले जाएं, दिखाएं और वो बताएं, उनसे आप पूछें कि भैया दिक्कत क्या है। तो वो जैसे मीटर के सेंसर में प्रॉब्लम है या जैसे ये टेम्परेचर सेंसर में या फिर ये ऑक्सीजन सेंसर में या किसी सेंसर में प्रॉब्लम है, तो वो उसको देखेंगे और उसको सही कर देंगे। और तभी आप मानें कि सिर्फ रीसेट करवा के लाकर ना मानें। तो दोस्तों मुझे लगता है कि मैंने आपको कंप्लीट जानकारी दे दी है इस इंजन चेक की लाइट के बारे में। अब आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, धकाधक गाड़ी अपनी चलाओ। अगर जल भी रही है और गाड़ी चल रही है तो आप उसको चलाओ, बाद में ले जाके सर्विस करो। ऐसा नहीं कि आप कहीं जा रहे हैं और उसके बाद ख़राब हो गई तो तुरंत वहाँ पहुँच गए, ऐसा नहीं है। एक आध दिन रुक के जाओ, अगर नहीं स्टार्ट हो रही है तो, तो फिर लाद के ही लेके जाना पड़ेगा। अब मैंने आपको कंप्लीट जानकारी दे दी है और एक जानकारी मैं और दे देता हूँ। हाँ भैया देखिए, मैं Bike और स्कूटर के बारे में आपको बताता हूं तो इतना मेरा फ़र्ज बनता है कि आपको अच्छे अच्छे प्रोडक्ट के बारे में बताऊं। ये है M2R shampoo जो कि flipkart पर अवेलेबल है और आप देख सकते हैं भैया एक साल भी नहीं हुआ गाड़ी की क्या हालत हो गई है, बिल्कुल एकदम ख़राब हो चुकी है। तो आप इससे धोएं, M2R shampoo से धोएं और उसके बाद अगर आप चाहें तो कम कीमत में M2R पॉलिश लगा सकते हैं और आप चाहें तो M2R plus polish लगा सकते हैं, जिससे आपकी Bike बिल्कुल लल्लन टॉप बन जाए और चमकती रहे और यार इस तरीके से ख़राब ना हो आपकी Bike. मैं यही आपको सजेस्ट करता हूँ कि आप इन प्रोडक्ट को ख़रीद सकते हैं और एकदम चमका सकते हैं। वीडियो कैसी लगी आ, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। और हमारे लखनऊ वाले भाई ने, बहुत सारे भाइयों ने मुझे वीडियो बना कर भेजी थी तो उसके बारे में मैंने पूरा जवाब दे दिया। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताएं। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और आप अपने इस चैनल को bike point by Mintu and Rahul को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को जरूर दबाएँ, क्योंकि हम Bike और स्कूटर संबंधित जानकारी आपके लिए बेहतरीन से बेहतरीन लाते रहते हैं। तो हमारी इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।